पायल एक खुले मिजाज की जिन्दा दिल लड़की होती है जिसे उसके पापा ने फुली सेल्फ इंडिपेंडेंडेंट बनने के लिए सब कुछ सिखाया हुआ होता है एक शाम पायल अपनी बाइक पर सीटी बचाते हुए कॉलेट से घर वापस बहुचती है जिसे देखते ही उसकी ममी गुसे में पोरा घर सिर पर उठा लेती है आ गई महरानी बहुत बोलते थे मैं अपनी बेटी को सब कुछ सिखा कर दुनिया में मजबूती से खड़े रहना सिखाऊंगा साथ में बेटी को लफंडर बनना भी सिखा दिया ये नहीं बताया क्या हुआ आज ये कुकर इत्ती सीटी आ क्यो मर रहा है सिटी सारी फसाद की जड़ तेरी वो बाइक और सिटी है उनी से लड़के छेड़ती है ना तू हाँ ये तो गलत है मुझे बताय बिना ही लड़का छेड़ दिया हाई तो बा ये कैसा पती और बेटी मिले है मुझे आरे ममी यार तुम ओवर एक्टिंग बंद करो और मैंने कोई लड़का नहीं छेड़ा पापा शिट यार अच्छा ममी आप पहले मुझे बताओ कि आपको ये सब बेकार बाते बताता कौन है अच्छा तुने कोई लड़का नहीं छेड़ा अरे वही शर्मा आंटी वही बताती रहती है पर उसकी खबर तो मैं खुद ले लूँगी अच्छा मेरी प्यारी बेटी ठक गई होगी ना जा कर आराम कर बेटा अच्छानक ममी को गरम से नरम होते देखके पाइल और उसके पापा कनफ्यूजन में एक दूसरे को देखने लगते हैं आखों से कच इशारे होते हैं और पाइल वहाँ से चुप चाप चली जाती है जिसके बाद रात को घर में सब के सोने के बाद दोनों पापा बेटी इच्छात पर मिलते हैं क्या खबर लाए हो अरे तुम्हारी मम्मी तो हमसे भी तेज निकली कोई खबर नहीं मिली या यार पापा पता नहीं अब मेरी मदर इंडिया कौन सा बम भोड़ेंगी इसे के साथ दोनों अपने कमरे में वापस जाकर सो जाते हैं अगले सुबह पाइल जैसे ही कॉलेज जाने के लिए तयार होकर कमरे से बाहा निकलती है तो उसके मम्मी उसे लड़के वालों के सामने ले जाकर खड़ा कर देती है जी ये है मेरी बेटी पाइल थोड़ी चंचल है लेकिन बहुत नेक दिल और होश्यार है देखते ही देखते कुछ गंटों में पाइल और शुबम का रिष्था पक्का हो जाता है जिसके कुछ दिनों बाद पाइल शादी कर अपने ससुराल पहँच जाती है सूचा था मम्मी कोई बम भोड़ेंगी पर उन्होंने तो सीधा मुझे उम्रकैद की सजाई दे दी बहू अब उम्रकैद समझो या बम रहना तो यहीं है दिवाना यहीं है इसलिए अच्छी छोरी हरकते बंद करनी होगी यह आप क्या बात कर रही हो मैंने क्या क्या इतने मासुम ना बनो मुझे तुम्हारे कारनामों के बारे में सब अच्छे से पता है ऐसा बोलकर सास तो बहां से चली जाती है लेकिन पायल सोच में पड़ी वहीं खड़ी रह जाती है जिस कर शुबम उसके पास आता है तुम ममी के बात का बुरा मत मानना वो पडोस वाली आंटी ने उन्हें तुम्हारी बाइक चलाना सी टिया बजाते हुए घूमना बे धड़क सबसे बात करना बगरा जैसी कुछ बाते बताती है जिससे सुनकर उन्हें गुसा आगा है पर फिक्र मत करना तीरे तीरे साथ पहने से पुपी ठीक हो जाएंगी थैंक्स फो यूर कंसर बट आइड़क सीधा अपने कमरे में चली जाती है अगली सुबह कॉलेज जाने के लिए तयार हो सीटी बजाते हुए कमरे से बाहर निकलती है जिसे देख सास गुसे से तिल मिरा उटती है महारानी शादी के अग करो यह हमारा घर है कोई सडक नहीं जहां तुम आवारा घर्दी करती घुमो ममी जी सीटी बजाने और कमफर्टिबल कपड़े पहने से लोग कब से आवारा बनने लगे इसी के साथ सास बहु का युद शुरू होने ही वाला होता है कि शुबम वहां पहुच जाता है मा उस शुशन संभादर शुबम और पायल घर से निकल जाते हैं इसी तरह दिन बितने लगते हैं जिससे सास बहु के लड़ायों के बीच शुबम पिस्ता रहता है लेकिन साथ ही वो दोनों एक दूसरे की आदतों को अपना भी लेती है पर पायल का सीटी बजाना सास को आज भी नागवारा ही होता है आसमान गिर जाएगा धरती भट जाएगी पर इसकी सीटी ना जी ना कभी बंद नहीं होगी अरे ममी जी जब आप मेरे कुछ बोले बिना सीटी से ही समझ जाती हो कि मैं क्या बोल रहे हूं पर इसे बदलने की क्या जरुरत यही ता हमारी यह निकनेस पायल की बाद से ज्यादा सहमत ना होते हुए भी सास हस पड़ती है उसी शाम पूरा परिवार घूमने जाने का प्लान मना कर घर से निकल जाता है और उनके जाते ही घर में चोर खुसाते हैं और तभी वो सब भी दोबारा घर के अंदर आते हैं बाहर से क्या यार पायल एक शाम भी फोन के मिना नहीं रह सकती थी क्या घर में ही तो फोन है कहाँ चला जाता अब जल्दी अंदर जाकर अपना फोन लाओ ममी और मैं यही बार वेट करते हैं ज्यादा बोल रहे हो देखो अब और तीरे काम करूँगी ऐसा बोलकर पायल घर के अंदर जाती है और बहुत देर तक बाहर निकल कर नहीं आती अरे यह तो सच में जान बुझ कर लेट करने लगी चला कर देखते हैं ना दोनों जैसे ही में डोर के नज़्दिक पहुँचते हैं उन्हें पायल के सीटी बजाने की आवाज सुनाई दीती है हमें लेट करके खुद मजे से बैठी सीटी आ बचा रही है अरे गधे यह मजा नहीं सजा है जल्दी से पुलिस को फोन अकर मा की बातों से कन्फ्यूजड शुबम उसे देखता ही रहता है सास खुदी पुलिस को फोन कर देती है कुछ देर बाद वो दोनों पुलिस के साथ घर के अंदर जाते हैं तो पायल एक कुर्सी पर बंदी होती है और सास को देखते ही दोबारा सीटी बचाने लगती है ए सीटी ओ की दुकान फिर से शुरू अगई तू और क्या इन सब को कह रही है कि चोरा है चोरा है तुझे कैद किया है थोड़ा तो तरस खाकर डर हमसे और प्यार से क्या बोल रहा इससे अरे इसके सर पर बंदूक लगा ठोक दे इसको अरे चले जोटे तेरे पास तो हथ्यार है ही नहीं सास की बात सुन वहां मौजद सारे इंसान हैरान रह जाते हैं और पुलिस तुरंत उन्चोरों को अरेस्ट कर लेती है आप को कैसे बता के इनके पास हथ्यार नहीं है अरे सीटी नहीं तो बताया अरे सीटी नहीं है